हाय, मैं प्रशांत, आप सभी का अपने YouTube channel Equity2Commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम जिस टॉपिक के ऊपर बात करने जा रहे हैं वो मैं आपको बाद में बताऊंगा, उससे पहले मैं आपको कुछ दिखाना चाहता हूं, चलिए देखते हैं। तो यहाँ पे आपको स्क्रीन पे ये चार ग्रीन CANDLESTICK दिख रहा होगा, सब में एक कॉमन है, सबका कलर आपको ग्रीन है। साइज ये थोड़ा बहुत ऊपर नीचे या टेढ़ा मेढ़ा हो सकता है क्योंकि इसको हमने हैंड से ड्रॉ किया, उस पर नहीं जाना। एक चीज मैं आपको बताना चाह रहा हूं जिस पे आपको फोकस करना, जब भी मार्केट आपका नीचे से ऊपर की तरफ जाएगा, इन चारों में से कोई एक CANDLESTICK का फॉर्मेशन जरूर होता है 40 टू 50% टाइम्स। यानी अगर मार्केट आपका 10 बार ऊपर की तरफ जा रहा है तो 4 से 5 बार ये CANDLESTICK फॉर्म करेगा, उसके बाद ऊपर की तरफ जाएगा। हो सकता है आप में से कई लोग मेरी बातों पे यकीन नहीं कर रहे हो, आपको करना भी नहीं है जब तक कि मैं इसको साबित ना कर दूं। किसी की बातों पे यकीन मत करो जब तक आप खुद से उसको टेस्ट नहीं कर लो। इसको आपको खुद से भी चेक करना है, फिर आपको समझ में आएगा जो मेरा ऑब्जर्वेशन है वो कितना हद तक सही है। अगर नहीं सही है तो आप हमें कमेंट करके बताओ, मैं आपको बताऊंगा कि आपका विजुअलाइजेशन सही है या नहीं है। तो हम, हम चार्ट पे चलेंगे और समझने की कोशिश करेंगे, देखने की कोशिश करेंगे कि जब भी मार्केट आपका नीचे से ऊपर की तरफ जाता है, इन चारों में से कोई एक CANDLESTICK का फॉर्मेशन होता है या नहीं होता है। एक चीज ध्यान रखना, चारों CANDLESTICK का कलर ग्रीन है तो चार्ट पे भी चारों CANDLESTICK का कलर आपको ग्रीन होना जरूरी है। तो चलिए चार्ट पे चलते हैं। अब यहाँ पे हम चार्ट पे आ गए। अब यहाँ पे देखिए मार्केट कितनी बार नीचे से ऊपर की तरफ गया। पहली बार यहाँ पे मार्केट आपका नीचे आया, नीचे से ऊपर की तरफ गया। दूसरी बार आपका यहाँ पे मार्केट नीचे आया, नीचे से ऊपर की तरफ गया। तीसरी बार यहाँ पे मार्केट नीचे आया, नीचे से आपका ऊपर की तरफ गया। चौथी बार यहाँ पे ले सकते हैं मार्केट थोड़ा सा नीचे आया, फिर नीचे से आपका ऊपर की तरफ गया। यानी मार्केट यहाँ पे आपका पहली बार यहाँ पे, दूसरी बार यहाँ पे, तीसरी बार यहाँ पे, चौथी बार यहाँ पे, यानी चार बार मार्केट आपका नीचे से ऊपर की तरफ गया। अगर मैं आपको बोलूँ ये चारों टाइम चार्ट पे उस चार CANDLESTICK का फॉर्मेशन हुआ है, तो हो सकता है कि आप में से कई लोग ये सोच रहे होंगे कि शायद मेरा दिमाग थोड़ा सा ढीला हो गया, यहाँ पे चार्ट पे तो मुझे कुछ दिख नहीं रहा, फिर भी मैं बोल रहा हूँ कि आपको दिख रहा। मैं आपको बोलना चाहूँगा कि यहाँ पे आपको मार्केट ब्लाइंडनेस हो गया, मार्केट ने आपको अंधा कर दिया। यहाँ पे चार्ट पे वो चार CANDLESTICK दिख रहा है, थोड़ी देर बाद मैं आपको दिखाऊंगा तो दिख जाएगा। और अगर मैं यहाँ पे आपको एक वर्ड बोलूँ, जो लोग मेरा वीडियो रेगुलर देख रहे होंगे उनको थोड़ा सा यहाँ पे आइडिया मिल जाएगा। मैं यहाँ पे बोलना चाहता हूँ कैंडल ब्लेंडिंग। अब जो लोग मेरा वीडियो रेगुलर देख रहे होंगे वो थोड़ा थोड़ा सा विजुलाइज करना शुरू कर दिए होंगे, क्योंकि हमने कैंडल ब्लेंडिंग के ऊपर बहुत सारे वीडियोस बना रखे हैं और बहुत सारे लोग बोल रहे होंगे कि ये तो मैंने सोचा ही नहीं, अगर हम कैंडल ब्लेंडिंग करते हैं तो यहाँ पे कुछ उस टाइप का CANDLESTICK का फॉर्मेशन दिखने को मिल जाएगा।
तो कैंडल ब्लेंडिंग होता क्या, छोटा सा ओवरव्यू दे देता हूं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है इसको यहीं पे पॉज कीजिए। सबसे पहले आप कैंडल ब्लेंडिंग वाला वीडियो देख लीजिए, आप आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हैं, नहीं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी लिंक मिल जाएगा और वो वीडियो देखने के बाद ही आपको ये अच्छे से समझ में आएगा। तो कैंडल ब्लेंडिंग में हम लोग करते क्या है, कैंडल ब्लेंडिंग में हम लोग दो या दो से ज़्यादा कैंडल को एक साथ कंबाइन करके उसको एक कैंडल बनाते हैं, उसी को हम लोग बोलते हैं कैंडल ब्लेंडिंग, यानी मल्टीपल कैंडल्स को ब्लेंड करके एक कैंडल बनाते हैं। तो यहाँ पे भी अगर आप कैंडल ब्लेंडिंग करेंगे तो जब भी आपका प्राइस नीचे से ऊपर की तरफ जाएगा तो आपको उस तरह का CANDLESTICK का फॉर्मेशन देखने को मिलेगा। तो इसी तरीके से मार्केट आपको यहाँ पे अंधा बना देता है, आपको वो विजुलाइज करना होगा जो जनरल लोग नहीं देख पाते हैं। चलिए उस चीज़ को समझते हैं, फिर आपको समझ में आ जाएगा कि मैं क्या बोल रहा हूँ, मैं कोई बकवास तो नहीं कर रहा हूँ, फिर आपको थोड़ा सा क्लियर होगा। सबसे पहले मैं यहाँ से शुरुआत करता हूँ। अब यहाँ पे क्या क्राइटेरिया देखना, मार्केट नीचे आ रहा रेड कैंडल है, रेड कैंडल के बाद हमें ग्रीन कैंडल चाहिए, वो भी स्ट्रॉन्ग ग्रीन कैंडल, और जिसका क्लोजिंग उस वाले रेड कैंडल से ऊपर होना चाहिए। अब यहाँ पे देखिए ग्रुप ऑफ कैंडल है, ये यहाँ पे मार्केट नीचे आया, नीचे में आपका रेंज पकड़ लिया। कैंडल कलर थोड़ा सा मैं चेंज कर देता हूँ ताकि आपका विजुअलिटी और बढ़ जाए। प्राइस ऊपर से नीचे आया, नीचे में एक रेंज पकड़ लिया। अब यहाँ पे स्ट्रॉन्ग रेड कैंडल है, अब हमें क्या चाहिए, स्ट्रॉन्ग ग्रीन कैंडल चाहिए जिसका क्लोजिंग इस वाले रेड कैंडल से ऊपर हो। अब यहाँ पे थोड़ा सा एक स्ट्रॉन्ग ग्रीन कैंडल बना है लेकिन क्लोजिंग ऊपर ना है। यहाँ पे एक ग्रीन कैंडल बना जिसका क्लोजिंग इसके ऊपर है। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ से लेके यहाँ तक सारे कैंडल को ब्लेंड करके यहाँ पे हम एक कैंडल बनाने की कोशिश करेंगे। कैंडल ब्लेंडिंग में क्या होता है, पहले कैंडल का ओपनिंग पॉइंट, दूसरे कैंडल का क्लोजिंग पॉइंट, फिर उस बीच में जो भी हाईएस्ट पॉइंट रहता है वो हाई बन जाता है, जो भी लोएस्ट पॉइंट रहता है वो लो बन जाता है। तो चलिए यहाँ पे देखते हैं, ये आपका ओपन हुआ है यहाँ पे, ये इसका ओपनिंग पॉइंट हो गया और ये क्लोज दिया यहाँ पे, यानी ये कैंडल आपका यहाँ पे ओपन हुआ, दूसरा वाला यहाँ पे क्लोज दिया। हाईएस्ट पॉइंट की बात करें, इससे जस्ट थोड़ा सा ऊपर हाईएस्ट पॉइंट है। लोएस्ट पॉइंट की बात करें तो यहाँ पे आपका लोएस्ट पॉइंट। इस तरह का CANDLESTICK फॉर्म हुआ कि नहीं हुआ, आप यहाँ पे अब क्लियर देखो हुआ कि नहीं हुआ। जैसा चार CANDLESTICK मैंने बताया था उसमें से एक तरह CANDLESTICK है या नहीं है। इसको आप चाहो हैमर बोलो या कुछ बोलो, और वो चार CANDLESTICK का आप अलग अलग नाम डाल सकते हो। किसी को आप ड्रैगन फ्लाई डोजी बोल सकते हो, किसी को आप हैमर बोल सकते हो, किसी को बुलिश पिनवार, या फिर कुछ भी नाम दे सकते हो। हमें नाम के ऊपर नहीं जाना, हमें CANDLESTICK के कैरेक्टरिस्टिक्स को समझना है और अल्टीमेटली सबका क्या काम है। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हमने इन सारे CANDLESTICK को ज्वाइन किया तो हमें क्या मिला, हैमर टाइप का CANDLESTICK मिल गया। और ये क्या बताता, प्राइस ऊपर जाएगा और उसके बाद देखिए प्राइस आपको ऊपर की तरफ गया, ये CANDLESTICK जैसे ही मिला उसके बाद यहाँ पे हम एंट्री ले लेंगे, या नहीं तो यहाँ पे भी एंट्री लोगे तो आपका प्राइस अच्छा खासा अपसाइड गया। तो पहले बार मैंने प्रूव कर दिया कि प्राइस नीचे से ऊपर आया, उस तरह का एक CANDLESTICK फॉर्म किया दूसरी जगह पे। अब यहाँ पे क्या चाहिए, स्ट्रॉन्ग रेड कैंडल है, हमें स्ट्रॉन्ग ग्रीन कैंडल चाहिए जिसका क्लोजिंग प्रीवियस रेड कैंडल से ऊपर चाहिए। यहाँ पे क्लोजिंग ऊपर दिया तो बस हमें इस दो कैंडल को यहाँ पे ब्लेंड करना थोड़ा सा सिंपल हो जाएगा। तो पहला कैंडल का ओपनिंग ये हुआ, पहला कैंडल का ओपनिंग, दूसरा कैंडल क्लोजिंग ये रहा। यानी यहाँ पे कैंडल का कलर आपका ग्रीन होगा, हमेशा ध्यान रखना। ऊपर थोड़ा सा टेल, ये इसको अलग कर देते हैं।
इस तरह का CANDLESTICK बनेगा। वापस इस तरह CANDLESTICK बन गया। उसके बाद देखिए प्राइस आपका ऊपर की तरफ गया, यानी प्राइस नीचे से ऊपर की तरफ गया, इस तरह का CANDLESTICK बना के गया है। और दो कैंडल को ज्वाइन करने के बाद हमें पता चला, कभी-कभी आपको मल्टीपल कैंडल ज्वाइन करना पड़ेगा, कभी-कभी दो करना पड़ेगा, कभी-कभी ये सिंगल भी बता देता है। तो ये आपका अलग-अलग रूप में आता है, उस रूप को आपको पहचानना पड़ेगा, तभी मार्केट आपको रिवॉर्ड करेगा। मार्केट आपको सिंपल मनी कभी अपने घर ले जाने नहीं देगा। मार्केट बहुत बुरी चीज़ है, ये कभी आपको आसान पैसा घर ले जाने नहीं देगा। ये पैसा आपका रख लेगा, लेकिन आपसे मेहनत करवाएगा, आपका दिमाग खाएगा, तब जाके ये आपको पैसा देगा। जितना मेहनत आप बाहर करते हैं पैसा कमाने के लिए, उसी टाइप का मेहनत यहाँ भी करना पड़ेगा। उससे कम मेहनत अगर आप करोगे तो मार्केट आपका पैसा ले लेगा। ये चीज़ आपको समझ लेना है। और आपको हमेशा ध्यान रखना, जब भी आप मार्केट में एंट्री करते हो, हमेशा ध्यान रखना है कि यहाँ पे कोई लुटेरा बैठा है जो कि मेरा पैसा लूटने के फिराक में है। अगर आप थोड़ी सी भी गलती करते हो, थोड़ी सी भी पलक झपकाते हो, वो आपका पैसा लेके भाग जाएगा। अगर आप कहीं रेलवे स्टेशन पे जाते हो, सामान से नज़र हटाते हो, कभी नहीं हटाते हो, सामान छोड़ के आप 10 मीटर दूर चले जाओ, 5 मिनट के लिए दूर चले जाओ, अगले 5 मिनट के बाद वो सामान आपका नहीं मिलेगा। वही चीज़ यहाँ पे है, आप 10 मिनट के लिए मार्केट से नज़र हटाओ, आपका पैसा गुल हो जाएगा, अकाउंट जीरो हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको हमेशा एक्टिव रहना पड़ेगा, हमेशा ये मान के चलना है कि मार्केट में चोर लुटेरा डाकू बैठे हुए हैं जो मेरा पैसा लूटने के कगार पे, जो मेरा पैसा लूटना चाहते हैं। तो अगर आप उस तरीके से सोच के बाद मार्केट में एंट्री करेंगे, तब आप मार्केट में एकदम सतर्क सावधान रहेंगे, तब आप मार्केट से प्रॉफिट बना सकते हैं। अब हमने दो बार देख लिया कि दोनों बार सेम CANDLESTICK फॉर्म करके मार्केट ऊपर आया, और ये दो चीज़ आप रिकॉग्नाइज नहीं कर पाए थे जब मैंने आपको पहले बताया था। तब तीसरी बार यहाँ पे आते हैं, यहाँ पे भी हमें क्या चाहिए था, रेड कैंडल के बाद स्ट्रॉन्ग ग्रीन कैंडल जिसका क्लोजिंग रेड कैंडल से ऊपर होना चाहिए। यहाँ पे स्ट्रॉन्ग ग्रीन कैंडल है लेकिन क्लोजिंग इसके ऊपर नहीं दिया, अगला कैंडल दिया। तो यहाँ पे हम तीन कैंडल को ब्लेंड करेंगे। यहाँ पे देखिए मल्टीपल कैंडल को ब्लेंड किया था, काउंटिंग में बहुत ज़्यादा है। यहाँ पे दो कैंडल, यहाँ पे तीन कैंडल। हमें अलग अलग चीज़ को देखना पड़ेगा। क्राइटेरिया सिंपल सा, रेड कैंडल बनने के बाद स्ट्रॉन्ग ग्रीन कैंडल चाहिए जिसका क्लोजिंग रेड कैंडल से ऊपर चाहिए। जैसे ये हुआ हम कैंडल ब्लेंड करेंगे। अब यहाँ पे हम ब्लेंड करते हैं, देखिए रेड कैंडल है तो यहाँ पे ओपन हुआ होगा, ग्रीन कैंडल है तो आपका क्लोजिंग यहाँ पे दिया होगा। ये कैंडल का बॉडी हो गया, ग्रीन बॉडी हमेशा ध्यान रखना, कैंडल का यहाँ पे हमेशा ग्रीन बॉडी बनेगा, इसलिए मैंने जो चार कैंडल आपको बताया था वो चारों कैंडल का बॉडी कैसा था, ग्रीन था। उसके बाद ये टेल बना, तो ये आपको बना के नहीं बना, जो चार कैंडल मैंने आपको बताया था चारों में से एक कैंडल बन रहा है कि नहीं बन रहा, हर एक बार बन रहा, पिछले तीन बार में ये बना। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या हुआ, रेड कैंडल से ऊपर चाहिए, लगभग ये ऊपर ही दिया, यानी तो एक बराबर ही दिया, यानी जहाँ पे ओपनिंग है वहीं पे क्लोजिंग भी है। छोटा सा टेल, ये ड्रैगन फ्लाई डोजी टाइप का है, बन रहा है कि नहीं बन रहा है। जब भी प्राइस आपका नीचे से ऊपर की तरफ जा रहा है, इस तरह CANDLESTICK बन रहा है। और ये हम कहाँ पे कर रहे हैं? ये हम बैंक निफ्टी के डेली चार्ट पे कर रहे हैं। कब का डेटा है? 2022 से अभी तक का डेटा, यानी लास्ट चार मंथ का डेटा, जहां पे मार्केट बहुत ज़्यादा वोलेटाइल था, मार्केट अनएक्सपेक्टेड न्यूज़ के बेसिस पे रिएक्ट कर रहा था। कभी रसिया यूक्रेन, कभी फेड के मीटिंग को लेके, कभी फेड को इंटरेस्ट हाइक को लेके, कभी आरबीआई के मॉनेटरी पॉलिसी को लेके, न्यूज़ के बेसिस पे मार्केट रिएक्ट कर रहा था। उस न्यूज़ के बेसिस पे मार्केट जब भी रिएक्ट कर रहा है तो मार्केट नीचे से ऊपर जाने टाइम आपको एक हिंट देता है, वो हिंट यहाँ पे आपको पकड़ना है। ठीक है, ये चीज़ आपको क्लियर हो गया। अब यहाँ पे एक और चीज़ आप देख सकते हैं, सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल का भी आइडिया कर सकते हैं, उससे आपको और एक्यूरेसी लेवल इंक्रीज हो जाएगा। उसके ऊपर हमने ऑलरेडी सेपरेट वीडियो बना रखा है। अगर ये चीज़ सपोर्ट लेवल के पास हो रहा है तो आप यहाँ पे एक्यूरेसी लेवल अपना और इंक्रीज कर सकते हैं और आप पॉजिटिव स्ट्रेंथ के साथ यहाँ पे बाई साइड की तरफ जा सकते हो। अगर ये आपका रेसिस्टेंस लेवल के पास हो रहा है, कुछ यहाँ पे कंडीशंस है, वो चीज़ ध्यान रखना। अगर ये चीज़ रेजिस्टेंस लेवल के पास हो रहा है तब इसमें उतना स्ट्रेंथ नहीं दिखेगा, उतना हम कॉन्फिडेंस के साथ यहाँ पे बाई साइड की तरफ नहीं जाएंगे। तो ये चीज़ सपोर्ट के जितने पास, ये चीज़ ध्यान रखना, सपोर्ट के जितने पास ये बनता है उसका स्ट्रेंथ इतना, उस पर हम उतना ज़्यादा भरोसा करेंगे। ठीक है, ये चीज़ क्लियर हो गया। अब यहाँ पे हम कुछ और एग्जाम्पल के थ्रू समझने की कोशिश करते हैं। यहाँ पे हम आते हैं एच डी एफ सी के चार्ट पे। अब यहाँ पे देखिए पहले से हमने कुछ मार्क कर रखा है। अब प्राइस आपका ऊपर से नीचे आता है, इसके लिए भी सेम क्राइटेरिया है, उसके ऊपर हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे, जहां पे सेम तरह का CANDLESTICK होगा लेकिन कलर रेड होगा और वहां पे कुछ और कैरेक्टरिस्टिक्स होगा, उसके ऊपर हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। तो उसके लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पे आपको रेगुलर बेसिस पे इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोज मिलते रहते हैं जो कि आपको रियल ट्रेडिंग में हेल्प करता है। ये चीज़ आपको कहीं नहीं मिलेगा, ये जो भी कुछ मैं बता रहा हूँ ये सारा का सारा आपका पेड कॉन्टेंट है, आपको पेमेंट करने के बाद ये सारा कुछ बताया जाता है, जबकि मैं आपको फ्री में बता रहा हूँ। बस रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए। अब यहाँ पे देखिए प्राइस यहाँ पे नीचे आया, नीचे से ऊपर गया, पहली बार यहाँ पे, दूसरी बार यहाँ पे नीचे आया, नीचे से कंसोलिडेट कर रहा है। हमें क्या चाहिए, जो क्राइटेरिया फुलफिल कर रहा होगा तो हम तीसरी बार यहाँ पे भी देखेंगे। अब तीनों को समझते हैं। सबसे पहले यहाँ पे आते हैं, कैंडल का कलर क्या है, रेड है। उसके बाद हमें क्या चाहिए तो स्ट्रॉन्ग ग्रीन कैंडल, क्लोजिंग इसके ऊपर पहला ही दे दिया, तो इस दो कैंडल को यहाँ पे हम ब्लेंड करेंगे। रेड कैंडल है, ऊपर ओपनिंग दिया होगा और ग्रीन कैंडल है तो ऊपर क्लोजिंग होगा। तो ये हो गया कैंडल, टेल छोटा बड़ा होगा टेल, ऊपर में टेल छोटा होगा। जो चार CANDLESTICK बताया वो सब फॉर्म हुआ है कि नहीं हुआ, फॉर्म हुआ, प्राइस आपका ऊपर गया। तो मार्केट हमेशा एक कैरेक्टरिस्टिक को फॉलो कर रहा है, आपको एक चीज फॉलो करना है। CANDLESTICK को नाम को छोड़ दीजिए, नाम को गोली मारिए, जो नाम बता रहा है उसको बोलिए कि भाई नाम अपने पास रखो, हमें प्रॉफिट से मतलब है। नाम रख के आपको सीए का एग्जाम क्लियर नहीं करना, नहीं सीएस का एग्जाम क्लियर करना। आपको क्या करना, अल्टीमेट गोल क्या है, पैसा बनाना। अगर सीए सीएस का एग्जाम क्लियर करना है तो आपका जगह यहाँ नहीं है, कहीं और है, वहाँ आप जा सकते हो। यहाँ पे सिर्फ आप पैसे बनाने के लिए आए हो तो उस पर फोकस करो। नाम रट के आप क्या करोगे, वो पैसा बना के नहीं दे देगा। नाम रटना, अगर उससे पैसा मिलता है, मैं आपको हज़ार CANDLESTICK का नेम बता दूंगा, वो रट के आप पैसा बना सकते हो।
लेकिन यहाँ पे आपको उससे पैसा मिलेगा नहीं, पैसा मिलेगा इस चीज़ से जो मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ। इसलिए CANDLESTICK के नाम पे हम ज़्यादा फोकस नहीं करते हैं। वापस से रेड कैंडल बना, हमें स्ट्रॉन्ग ग्रीन कैंडल चाहिए जिसका क्लोजिंग इससे ऊपर चाहिए, यही दिया है। अब हम इसको ब्लेंड करेंगे। सारे में CANDLESTICK का कलर क्या होगा, ग्रीन होगा, वो ध्यान रखना। ये बन गया। अब जो CANDLESTICK चार मैंने बताया था, चार में से बना कि नहीं बना, ये वाला आपका लास्ट वाला जिसमें बिग साइज था, इस तरह का CANDLESTICK यहाँ पे बना है कि नहीं बना, बना है। इसके बाद प्राइस आपका जबरदस्त ऊपर की तरफ गया। तो जब भी प्राइस आपका ऊपर की तरफ जा रहा है, यहाँ पे आपको हिंट दे के जा रहा है। अब यहाँ पे देखिए स्ट्रॉन्ग रेड कैंडल है। अब यहाँ पे हमें क्या चाहिए था, स्ट्रॉन्ग ग्रीन कैंडल जिसका क्लोजिंग इसके ऊपर चाहिए, क्लोजिंग अभी तक ऊपर नहीं दिया। आप एच डी एफ सी लिमिटेड के चार्ट को आप आगे ही फॉलो कर सकते हैं। जैसे ही क्लोजिंग ग्रीन कैंडल इस तरह का स्ट्रॉन्ग ग्रीन कैंडल इसके ऊपर दे देगा, वैसे ही हम क्या करेंगे, यहाँ पे कैंडल ब्लेंड करेंगे और उसके बाद हमें इस तरह कैंडल फॉर्म होगा। उसके बाद यहाँ पे हम एंट्री ले सकते हैं बाई साइड की तरफ। तो यहाँ पे आप आगे भी इसको प्राइस को टेस्ट कर सकते हो। क्लोजिंग हमें इसके ऊपर चाहिए, इस तरह का ग्रीन कैंडल जिसका क्लोजिंग इसके ऊपर हो। उसके बाद आप कैंडल फॉर्म करो और उसके बाद आप बाई साइड की तरफ एंट्री लो, प्राइस आपका यहाँ से ऊपर जाता हुआ दिख सकता है। तो आगे भी टेस्ट कर सकते हो ये कितना हद तक सही हो रहा, ये भी आप चेक कर सकते हो। उसके बाद एक और एग्जाम्पल लेते हैं रिलायंस में, यहाँ भी देख सकते हो, यहाँ पे आपको देखिए सिंगल CANDLESTICK मिला है, यहाँ पे भी आपको ये सिंगल CANDLESTICK दे दिया। तो कभी-कभी आपको मार्केट आसान करके सिंपल और सिंगल CANDLESTICK में आपको दे देगा ताकि आप आसानी से पकड़ लो। लेकिन कभी-कभी आपको डिफिकल्ट सिचुएशन देता है, बहुत डिफिकल्ट सिचुएशन देता है जिसमें आपको सर्वाइव करना होता है। तो अगर आप इन सब फेज को सर्वाइव कर जाओगे और मार्केट के डिफरेंट सिचुएशन को CANDLESTICK के नज़रिए से अलग-अलग देखोगे, तब जाके आपको यहाँ पे समझ में आएगा। तो कोई भी चार्ट पे CANDLESTICK ऐसे ही कहानी नहीं बताएगा, आपको उसके पास आना पड़ेगा, उसके अंदर घुसना पड़ेगा। नदी या तालाब के अंदर क्या है आप ऊपर से देख के नहीं पता कर सकते हो, अंदर मगरमच्छ है या फिर अंदर हीरा पड़ा हुआ है या मोती पड़ा हुआ, वो जब आप अंदर जाओगे तब आपको पता चलेगा। तो वही है, इसके अंदर घुसना पड़ेगा तब आपको पता चलेगा कि यहाँ से आप पैसा बना सकते हो या फिर नहीं बना सकते हो। तो उम्मीद करते हैं ये जो कॉन्सेप्ट के ऊपर हमने बात किया था, हमारा जो पर्सनल ऑब्जर्वेशन था, ये आपको पसंद आया होगा। अगर इससे रिलेटेड कुछ भी डाउट या फिर कुछ भी कंफ्यूजन है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछिए, नहीं तो आप हमें नंबर पे कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं। सो, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया, वीडियो लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।